हालो एप्रिवान वर्कम बाक टू माई चानल और कैसे हो आप सभी उमीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे सिहत मंद होंगे खुशाल होंगे अपना अच्छी तरह से ध्यान रख रहे होंगे कैसा रहा आपका वीकेंड बताएगा मुझे वैसे तो अभी सब तरह बिल्कुली फेस्टिव फेस्टिव हो रख खा है वीकेंड अब हम लोग पहले जैसे वीकेंड एंजोय करते हूँ वैसे नहीं करते है इस अल फेस्टिव नाओ मैंद भी ये व्लॉग है कल का यानि के मंदे का और संडे को मैंने कुछ भी नहीं रेकॉर्ड किया संडे वस लाइक फामिली डे फॉर मी मैंने पूरा दिन अपनी फामिली बच्चों अगरे के साथ एंजॉय किया कुछ काम नहीं किया एकदम लेज अराउंड किया मतलब ब कुछ करने का मन नहीं करता मेरा ये संडे ऐसा ही था और इसका रिजल्ट है कि कल फिर कोई व्लॉग नहीं आया मुझे कुछ इमेल्स भी आया थे आपने व्लॉग नहीं डाला तब अठीक है हां तब इत मेरा अच्छा है फिजिकली बस मैं अपने आग को थोड़ा सा मेंट तो इसके लिए मैं थोड़े से प्याज एक कारट एक हरी मिर्ची काट रही हूँ इसमें थोड़ा सा मतर भी जाएगा बट वो मेरे पास फ्रोजन रखा हुआ है तो उसको एस सच प्रप्यार करने की ज़रत नहीं है और जो सेमिया है ना यानि के वर्मिसली मेरे पास प्री आसमान का अंतर होता है तो वह जो प्री रोस्टीड वर्मिसली भी थी ना वह थोड़ी देर रोस्ट कर लिए अच्छी तो ड़ी गरम हो गई है थोड़ी अच्छी खुश्बू आगी है तो वर्मिसली त्यार कर ली है और मैंने रख दिया था थोड़ा सा पीनिट्स भी फ और इसमें थोड़ा उरुद दाल सकता है मेरा फिनिश हो गया तो मैंने नहीं डाला और इसके बाद जो चीजे आपने काटके रखे हैं वह सारी की सारी यहां आड कर दें क्योंकि यह है उपमा सेमिया उपमा तो इसमें जो भी वेजटेबल आपको पसंद आते है न वह सब आप डाल सकते हो अवैलिबिल्टी और चॉइस के हिसाब से आप देख सकते हैं मेरे पास यह अवैलिबल थे तो सारी चीजे मैंने मतलब प्याज कारट और ग्रीन चली साथ में डाल के बून लिए और इसके बार डाले है मतर यहां मैं डाल रही हो मसाला थोड़ा सा हल्दी का पाउडर थोड़ा सा काली मिर्ची का पाउडर इसमें में लाल मिर्ची का पाउडर नहीं डाल रही है क्योंकि हमने अरी मिर्ची डाली है उपमा बहुत ही तेज तीखा भी नहीं होता है माइल होता है और बहुत अच्छा लगता है तो सारी चीजे भून जाने के बाद म नमक वगरा चेक कर सकते हैं आप यहाँ पर और यह पानी एक बार बॉइल ले लेगा तो इसके अंदर जो वर्मिसिली है वह आप डाल दीजिए यह प्री रोस्टेड माकेट बॉट वर्मिसिली है एक बार सारी चीज़ें आपकी ठीक हो जाए ना नमक पानी वगरा डाल और इसे 5-7 मिर्ट पकाईए आपकी वर्मिसिली एक दम पकी पकी लगें बट नीचे थोड़ा सा पानी रहेगा 5-7 मिर्ट में ऐसा हो जाएगा बतलब आपकी वर्मिसिली अच्छे तरह से कुक हो जाएंगी फुली एक्सपांड हो जाएंगी जितना उनको फूलना होता है बट स्टिल नीचे आपको थोड़ा बत पानी दिखेगा इस स्टेज पे आपको बंद कर देना है गास और ढकन लगा के आप दीजे इसको स्टैंडिंग टाइम जो वर्मिसिली रहते हैं पुलाव रहता है राइस उसको स्टैंडिंग टाइम की बहुत ज़रुत होती है यह अच्छी से एक दम अच्छी खीले भी बन करते हैं लोक दिस कितना अच्छा लग रहा है और खाने में एक दम ही लाइट ब्रेक्फस्स के लिए तो बहुत ही अच्छा एटम है इन फाक शाम में आपको चार शे बचे चोटी मोटी भूट लगती है तो भी आप इसे बना सक अपना जो कप्स बगरा है वो लगा रख हैं मैं सोच रही थी कि मैं यहां पर जो मेरे डब्बे है न वो लगा देती हूं बद दैन मैं आपको दिखाओंगे मेरे पास कुछ डब्बे हैं जो कि बहुत ही टॉल है तो यहां नहीं आपाए मैंने जो उनका डायमेंशन है वो करने लगी थी जैसे मुझे रियलाइज हुआ कि यह नहीं हो सकता है तो आइ थाट कि चलो नहीं हो रहा है तो नहीं सफाई करके वापस सारी चीज़े रियोगनाईज कर देते हैं तो मैंने यहां पर से सारा समान निकाल लिया है पहले ऐसे ही ड्राइग बर साफ के लिए इसके बाद ही जो मिक्शर आप देख रहे हो ना कोलीन का बॉटल था वो खाली हो गया तो इसके अंदर मैंने अपना ही विनेगर वाला सुलीशन बना के रखा हुआ है इससे जातर ची लेवल हाई है पानी का तो इसलिए वो शार्ज होता है वो बहुत ज्यादा जमता है तो इसके लिए अलग से मैं क्लीनर लेकर आती हूँ बाकी जो भी सफाई है वो यह विनेगर बेस सलीशन जो मैंने बना रखा है इससे मैं कर लेती हूँ मतलब मेरा किचन का स्टूव भी प्लैटफॉर्म भी कबर्ड यह वो लगवग हर जगाई यह साफ हो जाता है सफाई करने के बाद मैंने इसको पूरा ही सूखा कर लिया है सारे सर्फिस को और इसके बाद मैं वापस से सारी चीज़े अरेंज कर दूँगे और यहाँ पर आप जितनी भी चीज़े देख रह हैं और कुछ एक तो मुझे भी याद भी नहीं मैंने कहां से लिया था मैं बैसिकली इस कबर्ड की बात कर रही थी मुझे ऐसा फील हो रहता है कि यह थोड़ा फंक्शनल नहीं हो रहा है यहाँ पर मुझे जो नीचे के डब्बे हैं पता नहीं चलता उसमें क्या रखा हु है बदन यह जो आप सफेद वाले डब्बे देख रहे हो ना इन्होंने सारा गेम ही बदल दिया यह थोड़े से ज्यादा टॉल है है बहुत अच्छे मुझे बहुत पसंद है बहुत फंक्शनल हैं बहुत ही सुन्दर भी दिखते हैं बट यह थोड़े से ज्यादा हाइट हम लोग कभी कभी है ना कितना भी आर एंडी कर लें कितना भी सोच समझ कर कोई स्टेप लें कोई काम करें बद देन जब वो चीज हमको बरतनी पड़ती है ना जब हम इसका इस्तिमाल करते हैं तो विद दो यूजज अन पैसेज अफ टाइम हमको पता चलता है कि उस चीज में जो कि हमने कितनी प्लानिंग के साथ की थी कुछ खामिया रह गई है तो सेम हैपन विद माइ किचन का फर्नीचर हाला कि इसमें कोई कमीनी है यह देखने में भी अच्छा है और इसक्वाइट फंक्शनल बद अभी आपसर्व मुझे ऐसा फील होता कभी कि थोड़ा बह इस दब्बे वाली चीज को लेकर ही होता है काश की ऊपर में कहीं लगा सकती तो ज्यादा अच्छा रहता है यहां भी उतना बुरा नहीं है बट वही एक बात है कि नीचे के डब्बे फिर मुझे दिखते नहीं है और जो काम 30 सेकिन में हो सकता है उसके लिए मुझे एक मि अच्छी से ध्यान रखना चाहिए सारा सफाई हो चका है सेम मेरे क्लीनर से मैंने सफाई कर लिया है इसके बाद इसको अच्छी तरह ड्राइ कर लिया है मेरे हाथ में जो टावल है यह माइक्रो फाइबर का टाल है तो इससे क्लीनिंग ड्राइं अच्छी से हो जाती है इस फिलाल में तोड़ा बहुत और काम करके आज आपके साथ एक बहुत अच्छी रेसिपी शेयर करूँगी आप ट्राइ करना बहुत बढ़िया बनते है और इससे पहले मैं बनाओंगी हमारे लिए चाहे और हाँ मैं ये डेकरेशन रिमूव कर जाती है तो अभी तो फेस्टिवल हो गया अभी दुबारा जब फेस्टिवल आएगा तब घर सजाएंगे तो फिलाल के लिए मैंने सारा सारा उठा करके अभी रख दिया है थोड़ा सा न सफाइवफाई करने में अच्छा लगता है और अगर पूरे साल एक ही जैसा दिखता रहे तो फिर स्पेशल कुछ नहीं लेगा इसलिए फेस्टिवल के दौरान मैं जितना हो सकता है घर सजाती हूं इसके बाद फिर उतार लेते हैं चीजों को और इसके बाद फिर नए फेस्टिवल पे घर सजाते हैं और ये बन यहां मैंने पान में ले लिया है थोड़ा सा ओईल यह थोड़ा सा गरम जाएगा डालेंगे कटा हुआ अधर कटी भी हरे मिर्चे इसके बाद करजीजे गास बंद क्विकी डालेंगे मसाले कुटा हुआ सौफ दनिया का पाउडर लाल मिर्ची का पाउडर जीरा डाला है म अमचूर पाउडर काला नमक थोड़ा गरम मसाला हींग और थोड़ी कसूरी मेती भी मैंने डाली थी और यह सब डालने के बाद फिर गैस अन कीज़े अदरवास डालते यह जल जाएंगे अब मैं यह सारी चीज़े थोड़ा सा भून हूँगी भून लेने से बहुत अच् कुछ खास नहीं पसंद है मैं बहुत कम प्रेट पकोड़े समों से कचोरी खाती हूं मुझे उतना ज्यादा उनकी लिए लाइकिंग नहीं है बर शर्मा जी को बहुत ज्यादा पसंद है तो मैंने सूचा मैंने कभी वी आपको रेसिपी भी नहीं दी है मैं बनाती भी थोड़ा सा मैं इसको एसे टका टक करके काट भी रही हूं भून भी रही हूं स्वाद के हिसाब से नमक एड़्जस कर लीजिए और इसको अच्छी तरह दो चार मिनिट भून लीजिए मसाला अची तरह से भून जाएगा ना तो इसे साइड रख देंगे आप चाहें तो आलू के अंदर यह सब जैसे आलू के पराठे के लिए मिलाता है वैसे भी कर सकते हैं बट ऐसे तोड़ा अच्छा टेस्ट आता है यह मैंने ले लिया तोड़ा बेसन और इसके ने डाले बनता है और क्रिस्पी तो बिल्कुल नहीं बनता है सूपर फाइन बेसन अक्स लाइक मैदा ओली वह कोट करें लिए तो बहुत अची चीज है बट उससे क्रिस्पीनेस कमाती है तो मैंने मेरा नॉमल जो चक्की वाला बेसन हो वह लिया है आप सूपर फाइन भी ले सकते ह और इसके बाद पहले थोड़ा थोड़ा पाई डालें बाद में और पाई डालकर आप consistency अज़स्ट कर सकते हो पहले थोड़ा पाई डालने से इसमें लंप्स नहीं आएंगे मैं हाथ से फेट रही हूं अच्छा फेट सकते हैं मुझे ऐसा फील होता है आप चाहिए तो लेड बाद में अगर यह गाड़ा हो जाता है तो पानी मिलाकर अज़स्ट कर लेंगे तो जो बेसन है बैटर वो भी हो गया रेडी और अब यह जो हमारा आलू का मसाला है इसमें करेंगे एक सूपर ट्रिक जो के हलवाई लोग जरूर से करते हैं और वह है यह कि इसमें पानी एक दम नॉर्मल पानी है जो हम पीते हैं गरम वाला पानी नहीं है पानी डालकर इसको हाथों से थोड़ा माश करेंगे इसके अंतर जो भी लंबस है वो इवन आउट करेंगे और यह थोड़ा सा पेस्टी टाइप हो जाएगा तभी यह ब्रेट पेस्प्रेड करने म अब एक ब्रेट में बनता है बस्टी ब्राउन ब्रेट यह था तो मैं यही ले रही हूं एक बॉल ले लिजे ब्रेट के बीच रखी और इसके बाद देखिया में किस तरह उंगलियों से इसको ब्रेट कर रही हूं ऐसे ब्रेट कीज़े तो एकदम ही आसानी से आपका जो जो ब्रेट पे स्टफिंग लगाने का प्रोसेस है आप उ कर पाएंगे यह देखिया एकदम अच्छी तरह से हो गया तो सारे जो ब्रेट स्लाइसिस है मैं इसी तरह से जो हमारा आलू का मिक्शर है उस पे ब्रेट करके त्यार कर लोगी बहुत लोग जो ब्रेट है उसके पहले मीठी चटनी या हरी चटनी लगाते हैं और इसके बाद आलू स्प्रेट करते हैं आप चाहें तो आप भी ऐसा कर सकते हो बर जो यूजवली बाहर ब्रेट पर कोड़ा मिलता है वो ऐसे ही बनता है उसको हरी चटनी मीठी चटनी के साथ सर्फ करते हैं ब्रेट पर उस वेले पॉले स्लाइस दीम और धो एक रखे है पनीर का स्लाइस और दूसरे ब्रेटे से बिर दुग नहीं संक्राइश नहीं रखते है लीजे अच्छे तरह से बेसन के अंदर कोट कर लीजे and look at this मैं कैसे उठा रही हूँ इस तरह से आप इसको अच्छे गरम तेल में not very hot की डालते ही जल जाए but medium hot से थोड़ा उपर तेल में आप इसको पकाईए जो हलवाई लोग होता है वो इसे दो बार fry करते हैं एक बार डा आप अगर चाहें तो आप इसको डबल फ्राइ कर सकते बट मैं सिंगल फ्राइ कर रहे हूं क्योंकि मेरा बेसन सुपर फाइन नहीं है तो यह ऐसे भी क्रिस्पी हो जाता है और बहुत अच्छा बनता है आप ट्राय करना आपको बहुत अच्छा लेगा बहुत ही डूएब तो बिट्टू को ब्रेट पकोड़ा कितना ज्यादा पसंद था मुझे हर बार उसी की याद आती है